हाई गाईज मैं हूँ मैरावत और आज हम लेकर आए हैं आप लोगों के लिए केसरिया मटका कुल्फी की रसभी गर्मिया स्टार्ट हो गई हैं और गर्मी में सभी कमन करता है कुछ ठंड़ ठंड़ खाने को इसके लिए सबसे बड़ी ऑप्शन है कुल्फी बना कर खाने का और सबसे अच्छी बात है कि ये कुल्फी हम मटके में बनाएंगे यानि कि मिट्टी की खुश्बु वाली केसरिया कुल्फी बहुत ही टेस्टी लगती है आप इसे जरूर ट्राइ करें आप इसे वरत में भी खा सकते हैं तो फरस्ट अफॉल वेलकम बैक टो मैं चैनल और शुगर लिए है आधा कप आधा कप शुगर है ये पाउडर करके लिए आप क्रिस्टल शुगर भी ले सकते हैं साथ में हम लेंगे कुछ 15-20 बादा बारी काट लिए हैं मैंने चुटे टुकडो में 20-25 पेच्टा लिए हैं और बारी काट लिए हैं इससे टेस बहुत अधा कुलफी में और इलाची पाउडर आप इलाची के दाने भी कूट कर ले सकते हैं में पास पाउडर है तो मैं पाउडर इस्तिमाल करूंगी और साथ में हमने आपर केश्टा त्रेट कुछ भिखा दिये हैं गरम दूद में 15-20 केश्टा त्रेट है ये तो सबसे पहले हम एक कड़ाई लेंगे हैवी बॉटम की कड़ाई लेंगे बड़ी और उसमें दूद डालेंगे और दूद में एक उबाल आने देंगे और दूद को बराबर चलाते रहेंगे दो-दो मिनिट पे तो अभी हम इसको उबाल आने देते हैं तो अभी फ्लेम तेज रखेंगे उबाल आने के बाद हम flame धीमी कर देंगे तो ये उबाल आ गया है पहला अब हम gas flame धीमी कर देंगे एकदम सेम flame में इसे काड़ते वे बनाना है इस दूद को हमें उतना पकाना है जब तक कि ये गाढ़ा ना हो जाए या फिर इसकी quantity आधे से कम ना हो जाए तो ये देखें दूद आधा हो चुका है पकते पकते अब हम थोड़ी देर और पका लेंगे ये देखें थोड़ा और कम हो गया है अब ये परफेक्ट है अब हम इसमें सारी चीजे डाल देंगे तो हम या पर ड्राइप्रोट्स डालेंगे बादाम विष्टे थोड़े से बचा लेंगे गार्निशिंग के लिए इलाइची, इलाइची का पाउडर है ये और केसर, केसर का दूद जाते में शुगर डाल देंगे हम आप अपनी जुरत के मताबिक चीनी कम्याजादा कर सकते हैं और अच्छे से स्टर करेंगे और अगेन इसे थोड़ी देर पकाएंगे 5-10 मिनिट अब इसमें एक उबाल आने लग गया है अब हम इसकी फ्लेम थोड़ी सी हाई करेंगे और इसे इस तरीके से कल्ची से चलाते वे फेटते वे हमें पकाना है जब तक कि ये थोड़ा गाढ़ा ना हो जाए तो इसे हम लगातार इस तरीके से हिलाते रहेंगे इससे काफी टेक्चर अच्छा होगा और कुल्फी का सौथ भी अच्छा आएगा तो हमारा दूद अब गाढ़ा हो चुका है ये देखें आप करें तो क्ल्फी जमाएं तो आप य Alices जमाने तो आप defend按 अच्छा तरीका है अगर आपको बढ़ीह टेस्ट चाहिए तो आप इस तरीके के मटकें में कुल्फी जमा एक तो आप किसी तरीके का फास्ट रख रहा है जब भी हम इस souvent घराक दाद है तो आप अगर इस तरीके से काफ़ी बना कर त्यार अगर इस तरिके से ali घ्ली यह कुल्फी पाइब दिखाएंगinä अब यह शर service जबाने के लिए हम इने में फ्रीजर में रखेंगी और फ्रीजर में depends on its own और यह काफे टेस्टी बने, एकदम स्मूध बने, अब यह सारे फिल कर दिया है, उपर से डाल देंगे पिष्टे, थोड़े से सुन्दर दिखेंगे और टेस्टी भी, तो अब हम इने क्लिंग रैप से रैप करेंगे, इस तरीके की क्लिंग रैप, अगर आपके पास यह नह मिट्टी के बरतनों में बनी हुई और भी रेसिपी है, आप चाहे तो चेक कर सकते हैं, और मावा कुल्फी की भी रेसिपी है, आप चाहे तो देख सकते हैं, तो यह मैंने तियार कर लिए है, क्लिंग रैप उपर से रैप करती है, अब हम इने रखेंगे 8-10 घंटे के और यह परफेक्ट जमी है, चलिए अब हम इसे कट करके देखते हैं, कि अंदर से इसका टेक्स्चर कैसा है, यह देखें, एकदब मज़एदा ठंटी ठंटी कुल्फी बनकर त्यार हुई है, तो आप इस गर्मे में यह कुल्फी बनाएं, बहुत ही एज़ी है, और बहुत